जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यस्त है खून गरीब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बू चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हच से तब गुजरनी लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज पुलवामा 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामन में आते हैं उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना यह कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बात को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे यह पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आजकल फेहरा में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे लेलू महोदय आज इन मानवा दिकारों के कारण इन आतंक्यों के बंगलों की आखाओं की नाक्वनी हसती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेधना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया मांग का सिंदूर गया नन्यनों निहालों की लंगोटियां चली गई चोटी चोटी बेटियों की चोटियां चली गई और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए है परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए है कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते है क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा ना ही तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महोदे मानवाधिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महोदे फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदय हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदय अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आ हो जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाद हैं अंतरिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदय जब पुलवाम हमें 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बैटी अपनी भार्ती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूं कि उस घर में घुषकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख न मैं अपनी वानी को विराम की और ले जाते हूए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की ने एक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच निया लेके दरवाजे खोल दिये जाते हैं ऐस के घोर कुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिंद जैभरत